Hello everyone, welcome to our YouTube channel Prashant Education Hub. आज हम सी cmstccs के जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उसके लिए कुछ इम्पॉर्टेंट biology के क्वेश्चंस करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए सेशन को स्टार्ट करते हैं। इसमें मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ऐड किया है जो मुझे लगता है कि ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और ये इम्पॉर्टेंट है आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा full form of ECG। ECG की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसमें पहला है इलेक्ट्रोसेंटीग्राम, इलेक्ट्रोसेंट्रल गन और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो इसका आंसर जो होगा ना सीधा वो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन क्या है, सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which component of blood is known as soldier of the body. Blood का कौन सा कंपोनेंट होता है जिसको सोल्जर ऑफ the body बोलते हैं? आपको पता है ब्लड के तीन कंपोनेंट होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और क्या होता है, प्लेटलेट्स, राइट। तो इनमें से पूछा है कि कौन को क्या बोलते हैं, सोल्जर ऑफ the body. तो इसमें हम लिखेंगे वाइट ब्लड कॉर्पसल्स, ठीक है, WBC. Next question, largest artery in our body. Human body की सबसे लार्जेस्ट आर्टरी जो होती है वो कौन सी होती है, ऑटा। इसका पहला ही आंसर है ऑटा। ठीक है, अब वो पता है कि आर्टरी जो होता है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है और जो वेन्स होती है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है। तो लार्जेस्ट आर्टरी की बात कर रहे हैं, that is aorta. Next question, person with which blood group is universal recipient. Recipient क्या होता है, जो रिसीव करता है। तो इसमें पूछा है कि आ, आ, ऐसा पर्सन जो यूनिवर्सल रेसिपेंट होता है उसका ब्लड ग्रुप क्या होता है, उसका ब्लड ग्रुप होता है ए बी। इसका क्या होगा, बी ऑप्शन, क्योंकि जिसका ब्लड ग्रुप ए बी होता है उसके पास किसी के लिए भी एंटीबॉडी नहीं होता है। समझ में आ गया। Next, how many kidneys are there in human. Human के अंदर कितनी किडनीज होती है, पेयर ऑफ किडनी यानी कि दो, राइट। नेक्स्ट देखिए, which one has valves. Valves किसके पास होती है? वेल्व्स देखिए, वेल्व क्या होता है, वेल्व्स एक तरीके का ओपन और क्लोजिंग डोर होता है जो चैम्बर्स में लगा होता है। इसमें पूछा है कि किसके पास वेल्व होता है, तो veins, artery, capillaries, lymph vessel. इसमें मैं आर्टरीज अगर ऑप्शंस के रिगार्डिंग देखा जाए तो, तो इसमें वेल्व होती है आर्टरीज के पास। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, person with which blood group is known as universal donor. अभी हमने रेसिपेंट की बात करी थी, यूनिवर्सल डोनर, तो यूनिवर्सल डोनर जिसको जो किसी को भी ब्लड दे सकता है, that is blood group O. बड़ा कॉमन क्वेश्चन है ये, right. Okay, next, The tissue transporting water in plants. Plant के अंदर कौन सा टिश्यू है जो वाटर ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है? सिंपल जाइलम बोलेंगे। अगर फूड का पूछा होता तो फ्लोएम। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Xylem, option B. Next question, during the process of photosynthesis release O two gas comes out. इसमें पूछा है कि जब फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है तो जो ऑक्सीजन होता है वो कैसे रिलीज होता है? By splitting the water. Simple सा क्वेश्चन है। जब वाटर क्या होता है, ब्रेक होता है, तो उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में ब्रेक होता है, तो ऑक्सीजन बाहर आता है और वो हाइड्रोजन प्लांट्स के अंदर यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जनरली ओ टू की बात करी गई है, तो हम क्या लिखेंगे इसमें? By splitting of water. Next, the basic functional unit of human kidney is. Kidney के अंदर जो सबसे बेसिक फंक्शनल यूनिट होती है that is nephron. जैसे ह्यूमन के अंदर सबसे छोटी बेसिक यूनिट क्या है? सेल। उसी तरीके से अगर मैं ऑर्गन की बात करूँ किडनी की, तो उसका क्या होगा? Nephron. Next, the pigment which absorb solar energy. Solar energy का मतलब यहाँ पर सनलाइट से है। सनलाइट को कौन सा पिगमेंट एब्जॉर्ब करता है? तो वो करता है कौन? क्लोरोफिल। आपको पता होगा उसमें भी क्लोरोफिल में अगर स्पेसिफिकली जाए तो हम क्या बोलेंगे? क्लोरोफिल ए, ठीक है। इसमें एक ऑप्शन है बोथ ऑफ these. तो देखो कुछ बच्चे अब इसमें बोथ ऑफ these करेंगे, क्योंकि एक्चुअली में प्लांट के पास बहुत सारे पिगमेंट्स होते हैं। Carotenoid is a one of pigment which present also in plants, लेकिन कैरोटिनॉइड जो है वो सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं करता। सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब करता तो ये फोटोसिंथेसिस भी करता। तो ये काम सिर्फ कौन करता है? Chlorophyll A. Different different type के क्लोरोफिल ए होते हैं, ये आपको हाई क्लासेस में पढ़ाया जाता है। Next question, absorption of food occur in. जो फूड का एब्जॉर्प्शन है वो कहाँ स्टार्ट होता है? सिंपल सा क्वेश्चन है। फूड का जो मेन एब्जॉर्प्शन है वो एक्चुअली में होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में स्टार्ट, ठीक है। एक्चुअली उससे पहले तो डाइजेशन चल रहा होता है, एब्जॉर्प्शन कहाँ स्टार्ट होता है? Small intestine. Next, waxy cuticle present on the lower and the upper epidermis of leaf. आपने देख, देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे लीफ होते हैं, बहुत सारे ऐसे क्या होते हैं, लीफ होते हैं, जिसमें क्या होता है कि वो ना काफ़ी शाइन करते, चमकते हैं। तो चमकने का उसका मेन पर्पस क्या होता है कि उसके अपर और लोअर दोनों साइड पर क्या होता है, एक लेयर लगी होती है क्यूटिकल की, उसको वैक्सी लेयर भी बोलते हैं। एक्चुअली में ये जो लेयर होती है ये जनरली उन लीव्स में पाई जाती है जो लीव्स ज़ीरोफिटिक कंडीशन में रहते हैं। ज़ीरोफिटिक कंडीशन का मतलब कि जहाँ पर पानी क्या है बहुत ज़्यादा कम अवेलेबल है। तो इस टाइप के लीफ जो होते हैं उसके ऊपर क्या होता है, क्यूटिकल की लेयर जो क्या करता है, स्टोमेटा से जो वाटर जो लॉस होता है ना उसको क्या करता है, ये बचाता है। तो इसमें हम जनरली कह सकते हैं कि वाटर के इवेपोरेशन क्या कर रहा है, बचा रहा है, कम कराता है। देखो कभी भी प्लांट से वाटर का लॉस हम ऐसा नहीं कर सकते कि रोक दें, ये इम्पॉसिबल है क्योंकि स्टोमेटा का ओपन होना कुछ टाइम के लिए, बट इट इज़ नेसेसरी। और अगर स्टोमेटा ओपन होगा तो इवापोरेशन होगा, ये एकदम कॉमन सी बात है, ठीक है। तो आपको इसमें क्या लिखना है, prevent evaporation of water, option B. Next question, the enzyme trypsin, trypsin जो होता है किसको एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है, मतलब किसका डाइजेशन करता है, प्रोटीन। इसका आंसर क्या है, C. Next question, the energy, energy for photosynthesis provided by same, अभी मैंने बताया कि एनर्जी कौन, वहाँ पर सोलर एनर्जी की बात करी थी, यहाँ पर एनर्जी अब फोटोसिंथेसिस से पूछ लिया, क्या बोलेंगे, sunlight. Next, the largest gland, largest gland of human body, largest gland of human कौन सा होता है, लीवर। लीवर मल्टीपर्पज काम करता है, ऐसा नहीं कि एक ही काम करता है। लीवर हर तरीके के एंजाइम्स और मैक्सिमम टाइप के, मतलब हर ऑर्गन से ये कनेक्टेड है, हर ऑर्गन मतलब हर तरीके का काम करता है। जैसे किडनी है उसका एक स्पेसिफिक काम है, बट लीवर जो होता है मेनी फंक्शंस करते हैं और बहुत तरीके के एंजाइम्स और चीज़ों को सिक्रीट करते हैं। That's why liver is called the largest gland of human body. Okay, next question, a person of blood group A B produce antibody. ऐसा ब्लड ग्रुप, मतलब यहाँ पर पूछा है कि एक पर्सन है जिसका ब्लड ग्रुप क्या है, ए बी, तो अगर इसका पास ब्लड ग्रुप ए बी है तो इसके पास कोई भी एंटीबॉडी नहीं है। समझ में आ गया, एंटीजन इसके पास ए बी होगा बट एंटीबॉडी क्या है, इसके पास कोई सा भी नहीं है। इसीलिए इसको हम यूनिवर्सल रेसिपेंट भी बोलते हैं, जो मैंने अभी आपको पिछले क्वेश्चन में समझाया था। यूनिवर्सल रेसिपेंट का मतलब कि ये किसी से भी ले सकता है। किसी से क्यों ले सकता है, क्योंकि इसके पास तो कोई एंटीबॉडी ही नहीं है। समझ में आ गया। Next question, lymph transport. Lymph एक फ्लूइड होता है, कलरलेस फ्लूइड, ये किस चीज़ को ट्रांसपोर्ट करता है? तो लिम्फ जो होता है, इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ है, ब्लड, ब्लड तो बिल्कुल ही नहीं होगा, सी ओ टू और ओ टू, ओ टू का ट्रांसपोर्टेशन तो कौन करता है, हीमोग्लोबिन करता है। हॉर्मोन्स, हॉर्मोन्स ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट होते हैं। तो इसमें हम क्या कह सकते हैं, fat and lymphocyte. Lymphocyte are the W B C cells, और एक्चुअली में लिम्फ फ्लूइड के अंदर क्या सा सेल होता है, डब्ल्यू बी सी सेल होता है। समझ में आ गया। ये lymph fluid is very necessary, very very necessary. Okay, question, vitamin essential in blood clotting. Blood clot करने के लिए जो विटामिन एसेंशियल है that is vitamin Q. A B A stands for, A B A stands for, A B A is, A B A is plant hormone. और ए बी ए की फुल फॉर्म भी बता देती हूँ मैं आपको। A B A is abscisic acid, abscisic acid, abscisic acid क्या है, एक प्लांट हार्मोन है, ठीक है। इसके बारे में हम आगे देखेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option B. Next question, which of the following gaseous hormone, इसमें से बोला है कि ऑप्शन में से कौन सा गैसियस हार्मोन है, that is ethylene, ठीक है। Next question, blood look red because of, blood जो होता है वो रेड क्यों दिखता है, क्योंकि ब्लड में क्या होता है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन एक रेड कलर का पिगमेंट है, H B is the pigment.
Name the hormone secreted by pancreas. Pancreas कौन से हार्मोन्स को सिक्रीट करता है? तो इसमें पहला insulin, which is very famous, obviously pancreas secrete करता है। आपको पता ही कि इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जिसकी कमी से, जिसकी डेफिशिएंसी से लोगों को क्या हो जाता है, डायबिटीज़ हो जाता है, राइट। अच्छा, इसमें एक ऑप्शन दिया हुआ है ग्लूकागन। ग्लूका is the बो, इसका आंसर बोथ ऑफ these होगा, दोनों ही हार्मोन्स कौन सिक्रीट करता है, pancreas. Olfactory and phonoreceptor, olfactory and phonoreceptor. Olfactory का मतलब होता है स्मेल, ठीक है। तो यहाँ पर बात करी गई है ऑलफैक्ट्री और पोनोरिसेप्टर। पोनो यहाँ पर साउंड के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो आप, ऑलफैक्ट्री में स्मेल की बात हो रही है तो स्मेल कौन कौन से ऑप्शन में, चारों में ही है, पर स्टार्टिंग के दो में स्मेल है, इसमें साउंड और स्मेल है। तो इसमें आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पहले ऑलफैक्ट्री लिखा है तो हम ऑप्शन ए और बी के साथ जाएंगे। अब इसमें पोनो रिसेप्टर मैंने आपको बताया कि पोनो साउंड के लिए होता है, अगर फोटो रिसेप्टर होता तो हम लाइट के साथ जाते, ठीक है। तो इसमें हमारा क्वेश्चन ऑप्शन क्या हो जाएगा, B, smell and sound. Next, hormone responsible for closing of stomata. Stomata को क्लोज करने के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या हो जाएगा, एब्सिसिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चूज रॉन्ग सेंटेंस, गलत सेंटेंस हमें चुनना है। Root show positive geotropism, stem show positive phototropism and the root show all negative hydrotropism. अच्छा, root show positive geotropism, geotropism का मतलब कि अगर कोई भी चीज़ ग्राउंड के टुवर्ड्स ग्रो कर रही है तो ये तो सही है। हमें गलत सेंटेंस चूज़ करना है। Stem show positive phototropism, phototropism का मतलब कि जो सनलाइट के थ्रू ग्रो हो रहा है, मतलब उसकी तरफ ग्रो हो रहा है, उसकी तरफ पॉजिटिव वो वे है उसका। And the root show negative hydrotropism, ऐसा थोड़ी होता है। रूट जो होता है वो वाटर के लिए नेगेटिव कभी शो नहीं करता, जबकि पानी तो हम रूट में डालते हैं। तो इसमें रॉन्ग सेंटेंस क्या हो जाएगा हमारा, सी वाला ऑप्शन, ठीक है। Next, in animal the sense organ for touch. Touch के लिए यहाँ पर देखो मैं आपको सारे बता ही देती हूँ। फोटो मैंने आपको बताया था लाइट के लिए होता है, ऑलफैक्ट्री अभी थोड़ी देर पहले समझाए स्मेल के लिए, और फोनो किसके लिए, साउंड के लिए, किसके लिए, साउंड के लिए। तो लास्ट बच गया tacto, tacto for touch, right. A B A stand for, थोड़ी देर पहले समझाया था मैंने कि ए बी ए एक फाइटो हार्मोन है, प्लांट हार्मोन, जिसकी फुल फॉर्म है एब्सिसिक एसिड। नेक्स्ट देखिए, एब्सिसिक एसिड जो होता है ना, ये वाला जो हार्मोन है, ये जनरली क्या करता है, ग्रोथ को कम करता है। इसका मेन जो फंक्शन है वो largest cell in the human body, human body के अंदर सबसे बड़े सेल को क्या बोलते हैं हम, that is nerve cell. ये next the point of two neurons, which is very very important question. ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दो न्यूरॉन्स जहाँ पर कनेक्टेड होते हैं उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं सिनैप्स। इस क्वेश्चन को तो आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लो क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ठीक है, दो न्यूरॉन्स जिस पॉइंट पर आकर मिलते हैं उस पॉइंट को क्या बोलते हैं? सिनैप्स बोलते हैं। क्लियर है? Next, a person with blood group B can donate blood to. जिसका ब्लड ग्रुप बी है वो किस किस को ब्लड दे सकता है? वो ब्लड दे सकता है बी वाले को और ब्लड दे सकता है ए बी वाले को, ओ वाले को नहीं, क्योंकि ए बी वाले के पास किसी के लिए एंटीबॉडी नहीं होता है। ठीक है, ओ वाले के पास जो होता है ए बी के लिए क्या होता है? एंटीबॉडी होता है। ये सब रूल यहाँ पर एंटीबॉडी का है। जो एंटीबॉडी आपके पास है आप उसका वो नहीं ले सकते ब्लड। ठीक है, तो यहाँ पर देखो जैसे बी वाला है तो ये किसको ब्लड दे सकता है? ए बी वाले को और बी वाले को। ठीक है, okay, next, the organ responsible for excretion in the Arthropoda. Arthropodas के अंदर जो ऑर्गन होता है जो एक्सक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है वो कौन सा होता है? किडनी ह्यूमंस में होता है। नेफ्रॉन्स are अगर the cells of the kidney. Next है nephridia and the last one is Malpighian tubules. एक सेकेंड, ऑर्थ्रोपोडाज में कौन आते हैं? ऑर्थ्रोपोडाज में आते हैं जितने भी इंसेक्ट होते हैं, राइट? यस, तो इसमें क्या हो जाएगा? माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स। ठीक है, next question, a hormone that promotes falling of leaf, again इसका आंसर है एब्सिसिक एसिड। ठीक है, okay, next, glomerulus is the part of, glomerulus is the part of nephron, nephron is the part of kidney. The smallest unit of the kidney is nephron. Clear है? Next, the the procedure used in the working of artificial kidney is, artificial kidney के अंदर जो प्रोसीजर uh, यूज किया जाता है that is dialysis, that is dialysis. Next, in earthworm nephridias are found. Earthworm जो है उनके अंदर जो नेफ्रीडिया है that is excretory organ, वो कहाँ पर होता है? Attach to the septa and the and and in the skin, in blood, anywhere in the body, none of these. हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Attach to the septa in the skin, इनके स्किन के ही ऊपर प्रेजेंट होता है, मतलब अंदर। ठीक है, okay, nephridia. Next, human urine contain, human का जो यूरिन होता है उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती है? इसमें लिखा है water and C O two, C O two नहीं होता, यूरिया तो यूरिन में ज़रूरी है, और एक ऑप्शन है हमारे पास वाटर ओनली। तो ये दो ऑप्शन तो ऑलरेडी एलिमिनेट हो गए। हमारे पास ऑप्शन बचा क्या? बी और डी। तो इसमें यूरिया तो दोनों में है और वाटर भी दोनों में है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि जो सी ओ टू है वो रिलीज़ होता है कि नहीं होता है।
तो इसमें हम लिखेंगे कि सी ओ टू भी रिलीज़ होता है, राइट। तो इसमें हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ascent of the sap in plant takes place. Plant के अंदर जो सैप होता है वो जाइलम के थ्रू लिया जाता है। Next point, next question, A and B both antigens are not found in person with blood group. अभी मैं तब से एक ही बात समझा रही हूँ आप लोगों को कि एंटीजन और एंटीबॉडीज़ का सारा गेम है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि ए और बी दोनों ही एंटीजन किसके पास नहीं होते हैं, किसके पास नहीं होते, जिसका ब्लड ग्रुप ओ होता है। जिसका ब्लड ग्रुप ओ होता है उसके पास ना ही तो एंटीजन ए होता है और ना ही बी होता है, लेकिन उसके पास एंटीबॉडी कौन से होंगे, ए और बी दोनों। इसीलिए वो किसी और से ब्लड नहीं ले सकता, सबको दे सकता है पर ले नहीं सकता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, blood cells are manufacture. Blood cells जो है मतलब हमारे जितने भी ब्लड सेल्स हैं वो कहाँ बनते हैं, बोन मैरो में। And bone marrow is present in the long bone. Long bone कहाँ है आपकी, जिसको आप थाई बोन बोल सकते हो, इस, इस बोन का जो नाम है एक्चुअली में फीमर नाम है, ठीक है। Next, the excretory organ in mammal. Mammals के अंदर जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है दैट इज किडनी। ये बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। हीमोग्लोबिन इज एन, हीमोग्लोबिन क्या है, हीमोग्लोबिन एक एंटीजन है, एंटीबॉडी है, प्रोटीन है, एंजाइम है। तो haemoglobin is a protein, okay, H B protein. Which has no nucleus, किसके पास न्यूक्लियस नहीं होता है, लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। तो यहाँ पर अगर आरबीसी होता तो मैं ऑप्शन लगाती, but there is the platelet, the platelet also has no nucleus, okay. Next, A B antibodies are found in person with blood group what. अभी मैंने पूछा ए बी एंटीजन किसके पास नहीं होगा, ओ के पास, लेकिन ए बी एंटीबॉडी किसके पास होगा, ओ के पास। तो इसका भी ऑप्शन क्या है, ओ। तो हमारे आज के क्वेश्चंस ख़त्म हो चुके हैं। होपफुली कि ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, आपके लिए यूज़फुल हो। Thank you for watching our video.